पिछले भतर गेंटू के अंदर से जमो कश्मीर में हालाद बड़े तश्विशनाग देखे जा रहे हैं जिस तरह से मिलिटेंट अपना निशाना जो है वो बनाये जा रहे हैं उस साथ साथ सिक्यारिटी फोर्सिस पे उनको अपना निशाना बना रही है आपको बता दें पिछले 72 घंटू के अंदर सबसे पहले रियासी की बात करें उसके बाद कठूआ की बात करें और सुबा डोड़ा के भदरवा इलाके में एक जड़ब देखी गई और उसके बाद अभी ताजा जानकारी के मुताबिक पुंज के अंदर भी एक ताजा सर्च operation जो है वो जारी कर दिया गया है आप देखें पिछले कई वक्त से जिस तरह से वादी कश्मीर की बात करें वहां से militant जो है वो भागने का काम कर रहे हैं और अब उन्होंने खिता पीर पंचाल और चनाब या फिर हम यूँ कहें कि कुठुआ के इस इलाके में अपनी पनाह लेनी शुरू कर दी देराद भी एक जड़प हुई जिसमें कुठुआ के अंदर अभी तक की जो ताजा रिपोर्ट हमारे पास आई है ये बताया जा रहा है कि दो मिलिटेंटों को मार गिराया गया है जबकि अभी भी उस इलाके में जो है वो छिपा हुआ है लेकिन इससे पहले अगर हम देखे तो रियासी के अंदर एक बस को निशाना बनाया गया था जिसमें करीब 9 लोगों की मौत हुई थी और जिसमें 33 से ज्यादा लोग जखमी होए थे फिलाल आपको बता दें पिछले कई वक्त से जिस तरह से मिलिटेंसी को कंट्रोल किया जा रहा था और साल दोज़ार चुबिस को ये कहा जा रहा था कि बड़ा पुर अमन साल जो रहा बाकी सालों के बदले लेकिन जनवरी दोज़ार चुबिस से ले करके अगर अभी तक की बात करें इन शे माह में अभी तक 20 ऐसी कैजवल्टीज हुई है जबकि 16 ऐसे वाकाज जो है वो रौनमा हुए है जिसमें आम शेहरी या फिर सेक्यार्टी फोर्सिस के अहलकार भी अपनी जानगवां बैठे हैं लेकिन ऐसे में अगर हम देखें रात की ताजा जडब जो है अभी भी कठुआ के अंदर जारी है उस पे जो ADGP जम्मू आनगे ने उनकी तरफ से ट्वीट रेरात को भी किया गया था और सुबा भी उनकी तरफ से ट्वीट किया गया था जहां पर चार से पांच जो है वो आर्मी के जवन जखमी हुए थे और साथी साथ उसके साथ एक SPO भी जखमी हुआ था जहां उन्हें फोरी इलाजों मौलजा के लिए उदुमपूर मुंतकिल किया गया था जहाज के जरिये से आपको बताते इससे पहले कई सारे ऐसे वाकियात रौनमा हुए हैं लेकिन अब जिस तरह से एलेक्शन जो है वो बड़े पुरामन तरीके से गुजर गया लेकिन अब जो हालात जमू के अंदर देखे जा रहे हैं बड़े ही तश्वीशनाक है पिछले 72 गंटों के दोरान तीन ऐसे बड़े हमले और उसके बाद अब जो ताजा ओपरेशन पुंच के अंदर भी शुरू हुआ है उसकी अभी कुछ रिपोर्ट सामने नहीं आई हैं लेकिन हमारे नमाइंदे वहां पर भी मौजुद है जो ही वहां से अपडेट आएग गई या फिर किसी लोकल को जो है मिल्टेंट ने अपना निशाना बनाया उसमें अगर हम बात करें आज सुबा डियाई जी एसेस पी कुछ हुआ जो है उनकी गाड़ी के ओपर भी हमला किया गया और उसके बाद मिल्टेंट जो हैं वहां से छुप गए वो गात लगाए और उसके बाद उस घर की जो अफराद हैं किसी तरह से वहां से बचके निकल जाते हैं और उसके बाद मिल्टेंट उन पर भी जो है गोलें चलाते हैं जिसके नतीजे में वो शहरी जो है जो जखमी है और फिलाल वा अस्पताल के अंदर उनका इलाज चल रहा है मज़ीद इस हवाले से क्या कुछ अपडेट आएंगे वो भी आप तक पहुंचाएंगे लेकिन फिलाल कश्मीर में जिस तरह से सिक्योरिटी को बढ़ा दिया गया है वहां पे मिलिटेंटूं के लिए एक चैलिंज बन गया है अब वहां के बजाए मिलिटेंट जो है वो खिता पेर प मिलिटेंट है जो सरगरम है और उसी का हाथ कुछ दिन पहले जो एक इंडियन एरफोस की बस के ओपर हमला किया गया था पुंच के अंदर और उसी का हाथ उस बस पे भी है जिसका कुछ दिन पहले रियासी के अंदर उस पर अटेक किया गया था और कई न कई 20 लाख रुप हाई अलर्ट पर रखा गया है कहां से क्या कुछ अपडेट आते रहेंगे आप तक पहुंचाते रहेंगे पुंच के क्या सुरतहाल रहेगी कठुवा का क्या अपडेट रहेगा और जो जड़प हम यूँ कहें या जो मिलिटेंटों को डूंडा जा रहा है बदरवा के गला इलाके जो कठुवा का बॉर्डर लगता है वहां से क्या कुछ अपडेट आएगा वो भी आप तक पहुंचाएंगे उसके लिए देखते रहें न्यूज इंसाइडर 24-7